नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो में। और तीस हज़ार सब्सक्राइबर आप लोगों ने कंप्लीट करा दिए हमारे चैनल के ऊपर, तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का सपोर्ट दिखाने के लिए, प्यार दिखाने के लिए। सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर जो है 2019 से 22 सेशन के हैं और उसके बाद जो है 20 से 23 सेशन के हैं और उसके पीछे जो अभी 21 से 24 वाले स्टूडेंट हमारे चैनल को ज़्यादातर सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं। तो आपके अगर कोई छोटे भाई बहन होंगे तो उन्हें भी शेयर कर दीजिएगा ClickToday यूट्यूब चैनल को, जिससे कि उनको आने वाले टाइम में हेल्प मिलती रहे। और अभी 2019 से 22 सेशन की जो एग्जामिनेशन gs की होने वाली है, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी आज जो एग्जामिनेशन हुई है ग्रुप सी और डी की, इनका जो है पेपर एट्थ का एग्जामिनेशन हो गया, इनका सारा एग्जामिनेशन खत्म हो गया, यानी पेपर फाइव, सिक्स, सेवन और एट की एग्जामिनेशन खत्म हो चुकी है। जिनका प्रैक्टिकल है उसके लिए तिथि अलग से जारी की जाएगी। लेकिन ए और बी ग्रुप की जो अभी भी पेपर फाइव और पेपर सिक्स की जो परीक्षा होनी बाकी है, जो कि ग्यारह जनवरी और बारह जनवरी को अपने निर्धारित समय अनुसार निर्धारित परीक्षा केंद्र पर ली जाएगी। अभी उनका जो उससे पहले gs का परीक्षा होगा, तो जिनका भी परीक्षा gs का नौ तारीख को है, ए और बी ग्रुप वालों का नौ तारीख को पहले gs का परीक्षा लिया जाएगा। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और आप वहाँ पे जो है क्वेश्चन शेयर कर दीजिएगा जैसे ही आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। क्योंकि कभी-कभी ऐसा देखा गया कि जो क्वेश्चन फर्स्ट सिटिंग में पूछा गया है उसी से जो है कुछ दो तीन क्वेश्चन जो है सेकेंड सिटिंग में भी जो gs में पूछ दिया गया है। क्योंकि gs सभी का कॉमन होता है ba, bcom, b.sc वालों के लिए, इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा इधर उधर करके नहीं आते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि ये जो GS general studies जो होती है, क्या इसमें करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है? तो बहुत कम ही ऐसा देखने को मिला है कि अभी रिसेंटली का कुछ पूछ दिया गया। अब कोरोना का कुछ अगर पूछ दे तो अलग बात है, हालांकि ऐसा टिप्पणी करने के लिए लिखा दे दिया जाता है, क्वेश्चन लिखने के लिए बोला जाता है। अब वैसा होगा कि नहीं होगा मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आपको क्या करना है, अपना gs का जो है गेस पेपर देखना है, उसमें जो है कुछ ना कुछ चीज़ें मिल जाएगी। हम आपको इसमें गेस पेपर भी दिखाएंगे, इसलिए ये लॉन्ग लेंथ वीडियो होगी, आपको जो वीडियो में बने रहना है। अब जिनका भी एग्जामिनेशन दस तारीख को होगा gs का, उनका आखिरी होगा। सी और डी ग्रुप वालों का gs का ग्रुप वाइज ही एग्जामिनेशन होगा, तो आप लोग अपने ग्रुप वाइज ही एग्जामिनेशन सेंटर पे जा करके अपना परीक्षा देंगे। और एग्जामिनेशन से एक दिन पहले आपको जो हम बता देंगे कि किनका किनका कल एग्जामिनेशन है। तो gs को लेकर के बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि gs का कुछ बता दीजिए। तो देखिए Question paper तो कुछ आपका इस प्रकार का होगा, सब्जेक्ट कोड वगैरह रहेगा। नोट में यहाँ पर जो है इंस्ट्रक्शंस आपको दिया जाएगा कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही जो उत्तर देंगे। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। प्रत्येक समूह से जो है कम से कम दो प्रश्न चुनते हुए जो है कुल पाँच प्रश्नों के जो आपको उत्तर देने रहेंगे। मतलब ग्रुप ए और ग्रुप बी से जो है आपको दो दो क्वेश्चन मिनिमम अटेम्प्ट करने हैं और कुल पाँच सवालों के जवाब देने हैं। टोटल जो है क्वेश्चन आपसे दस पूछे जाएंगे। अब आज की जो परीक्षा रही है उसको लेकर के भी कुछ चीज़ें हम बता देना चाहते हैं। छात्रों से जो है परीक्षा में जो उल्टे पुल्टे सवाल पूछे गए हैं आज की परीक्षा में, जैसे कि पहले पाली में हिस्ट्री की शायद परीक्षा थी, उनकी जो क्वेश्चन में जो है पूछा गया रशिया के बारे में, जबकि उनको यूएसए के बारे में पढ़ना है। और छात्रों ने जब हंगामा किया तो फिर जो है जाकर के क्वेश्चन को बदला गया आनन फानन में, फिर जो है नए Question paper को देते हुए जो है उनसे सवाल जो पूछे गए।
उसके बाद जो है ऐसा ही पॉलिटिकल साइंस में देखने को मिला सेकंड सिटिंग में। पॉलिटिकल साइंस के भी क्वेश्चन जो है अदल बदल हो गई थी। अब आप अपने केंद्र की बात बताइए कि आपके केंद्र पे क्या हुआ। अब बात करते हैं बिजनेस मैथमेटिक्स की, यानी कि बिजनेस स्टैटिस्टिक्स मैथमेटिक्स की अगर हम बात करें कॉमर्स वालों की, bcom वालों की, उसमें क्या हुआ कि चार जो है प्रैक्टिकल पूछा गया, छः थ्योरी पूछा गया। तो ऐसा पहली बार नहीं है, ऐसा बार बार करती है यूनिवर्सिटी, ठीक है। या तो क्वेश्चन ही गलत पूछ देगी या फिर जो है क्वेश्चन गलत पूछने के बाद बोल दिया जाएगा यही बना दो, कैसे भी बना दो। और जब कॉपी चेकिंग की बारी आती है तब उसमें जो उनको एवरेज मार्किंग नहीं दिया जाता है, उनको या तो फेल ही करा दिया जाता है या नंबर ही नहीं दिया जाता है, ऐसा भी होता है। खैर इन सारी बातों को हम छोड़ते हैं। अब देखिए ग्रुप ए और ग्रुप बी आपको रहेगा, चाहे आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो, चाहे आप आर्ट्स के हो, चाहे आप साइंस के हो, यानी B A B com B S C के जिन भी स्ट्रीम के स्टूडेंट आप होंगे, चाहे आपका जो सा भी ऑनर्स हो, आपका जो है जीएस का क्वेश्चन ऐसा ही रहेगा। ग्रुप ए में जो है आपको सबसे पहले तो निम्नलिखित तिथियां महत्वपूर्ण क्यों हैं, ऐसे सवाल जो है बड़ा जो है पूछा जाता है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो देखिए यहाँ पे जो तिथियां आपको दी जाएंगी, अब इसमें बात है कि ये A B C D E तक दिया हुआ है, तो इसमें क्या एक दो का ही अटेम्प्ट करना है, नहीं, यहाँ पे आपको सभी का जो है जवाब देना है। निम्नलिखित तिथियां महत्वपूर्ण क्यों है, तो जितनी भी तिथियां हैं इन सारी तिथियों के बारे में आपको लिखना रहेगा, ठीक है। संक्षिप्त में एक लाइन आपको लिखना रहेगा, ज़्यादा नहीं लिखना है क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा खिंच जाएगा आपका। तो जो डेट्स है वो इंपॉर्टेंट क्यों है, तो इसका आंसर आपको गेस पेपर में मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि किन्हीं तीन पर जो है संक्षिप्त टिप्पणियाँ जो आपको लिखनी रहेंगी, यानी दूसरा क्वेश्चन जो बन रहा है ये है किन्हीं तीन पे जो आपको संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिख देनी है। दांडी मार्च के बारे में लिख देना है कि दांडी मार्च कब शुरू हुआ था, कहाँ से कहाँ तक गया था, कहाँ मतलब उनका डेट जो है कौन सा था, ये सारी चीज़ें जो आपको बता देनी रहेगी, ठीक है। उसके बाद जो है विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको लिखना रहेगा, जहाँ पर कि फ्री ट्रेडिंग कोई भी कर सकती है, जैसे कि इंडिया का किसी अदर कंट्री से जो है वहाँ पे अपना व्यापार कर सकता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें उसमें लिखना रहेगा। ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण के बारे में आपको लिखना रहेगा। ग्लोबलाइजेशन से आप क्या समझते हैं इसके बारे में आपको जो है लिख देना रहेगा। तो ये तो तीन पॉइंट आप यहीं पे लिख दोगे, तीन मैंने जो है लिखा था यही तीन पॉइंट, तो आप भी यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद जो है निरपेक्ष राज के बारे में और उच्च शिक्षा नीति के बारे में जो है यहाँ पे लिखना है। तो ये दो शायद आपको ना समझ में आए तो एक बार आप गेस पेपर को उलट करके देख लीजिएगा। हालांकि तीन ही लिखना है, अब आपके चॉइस के ऊपर है कि आप क्या लिखेंगे। यहाँ पे फिर तीसरा क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन, इसके बाद ग्रुप जो है बदल जाता है छठवें क्वेश्चन से। तो इनमें से भी आपको जो है दो क्वेश्चन उठाने रहेंगे। पहले तो ग्रुप ए से दो क्वेश्चन आप बना लेंगे, फिर ग्रुप बी में देखेंगे कि आपको दो क्वेश्चन आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप जो है describe the cause and control methods of air pollution के बारे में आपको लिखना है। तो देखिए यहाँ पे लैंग्वेज का बैरियर नहीं है, आप चाहो तो हिंदी में भी लिख सकते हो, आप चाहो तो English में भी लिख सकते हो। आप भले ही ऑनर्स English में लिख रहे हो तो जीएस आप हिंदी में भी लिख सकते हो। यहाँ पे लैंग्वेज का बैरियर नहीं है। भले ही आपका फ्रेंड बोले कि यार नहीं तुम English में लिख रहे थे तो तुम English में ही लिखो, हमारे टाइम ऐसा हुआ था तो हमने English में ही लिखा था क्योंकि हमारा पूरा English में ही था, लेकिन मैं आ, आपके ऊपर है, आप चाहो तो हिंदी में भी लिख सकते हो, ऐसा कोई इसमें यूनिवर्सिटी की तरफ से गाइडलाइन नहीं है कि भाई आप ऑनर्स में English में लिख रहे हो तो GS में हिंदी में लिखोगे। general studies है, इसमें आपको जो मन में आ रहा है, जैसे मन में आ रहा है वैसे आप अपने शब्दों में लिख सकते हो, ठीक है। तो हिंदी English का यहाँ पे कोई चक्कर नहीं है। अब इसके बाद जो यहाँ पे सातवां क्वेश्चन अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पांच विटामिन के जो है नाम लिखिए, उनके स्रोत और उपयोगिता का जो है वर्णन कीजिए। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं, आप देखते जाइए और इसके जो है जवाब आपको गेस पेपर में मिल जाएंगे। Write short note on any three, यहाँ पे आपको जो है किसी तीन पे जो है शॉर्ट नोट भी आपको लिखने के लिए दिया जाएगा, तो इसमें से किसी तीन के ऊपर जो है आपको लिख देना रहेगा। अब चलिए हम आपको जो है सीधे क्वेश्चन बैंक के ऊपर ले चलते हैं और पिछले पाँच साल के क्वेश्चन दिखाते हैं। चलिए उससे पहले आपको जो है English और हिंदी में गेस पेपर भी दिखा देते हैं। तो देखिए ये जो कंटेंट है, ये कंटेंट आप अब ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। Name of the authors of the book, यानी कि किताब के जो भी लेखक है, ऑथर है, उनके जो आपको नाम वगैरह जो लिखने रहेंगे। बुक ऑफ द ऑथर्स यहाँ पे आपको याद करना रहेगा। तो इसके बारे में जो आप एक बार देख लेंगे, फॉलोइंग डेट्स आर इंपॉर्टेंट, यहाँ से आप देख सकते हो। ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ ये ये कंटेंट्स है। और इसके बाद जो आप नीचे जैसे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो डेट्स के बारे में इंपॉर्टेंट डेट्स जो है क्यों इंपॉर्टेंट है ये बताया जाएगा। और यहाँ पे write the name of the authors of the following books, यहाँ पे बताया गया है कि ये इधर ऑथर है, लेफ्ट हैंड साइड में ऑथर का नाम है और ये जो बुक्स उन्होंने लिखे हैं, ठीक है। तो ये सब आपको याद करना रहेगा, यही इंपॉर्टेंट रहता है। अब इसमें से यूनिवर्सिटी कुछ भी उठा करके पूछ सकती है, हालांकि पिछले पाँच साल से ज़्यादा कुछ पूछेगी नहीं। तो आपके सब्जेक्ट का जो फाइव ईयर है वो आप लेकर के पिछले पाँच साल का देखेंगे आप, उसमें भी ग्रुप वाइज बांटा हुआ है, तो आपको ज़्यादा ग्रुप वाइज पे ध्यान नहीं देना, आपको सारे में से जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखना है कि कोई रिपीटेड है कि नहीं है। अब यहाँ पे देखिए डेट्स जो है इंपॉर्टेंट क्यों है, यहाँ पे राइट हैंड साइड में ये चौथा क्वेश्चन जो है डेट्स इंपॉर्टेंट क्यों है ये बताया गया है। तो ये डेट्स वगैरह आपको याद करेंगे। अब बच्चे पूछ रहे हैं कि डेट्स कैसे याद होंगे, तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, इसका कोई ट्रिक नहीं है डेट याद करने का। हमारे टाइम में हमने जो याद करा था डेट्स को वो मतलब सीरियल नंबर वाइज याद करा था कि इस साल में ये इंपॉर्टेंट है, इस साल में ये हुआ, ठीक है, नहीं याद हुआ तो फिर हाथ पे लिख लिया <laughs> ऐसा भी किया, ठीक है। तो ये general studies है, ये आखिरी परीक्षा होगी आप लोगों की, तो इसमें थोड़ा टीचर्स जो है लीनियंट रहेंगे। अब चलिए हिंदी वाला हम दिखा देते हैं। तो यहाँ पे जो है general studies का ये हिंदी वाला गेस पेपर है, आपके पास होगा, अगर नहीं होगा तो आप जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया वहाँ से परचेस कर लीजिए। ये 2021 का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर भी देखिए जो ग्रुप वाइज बांटा गया था, ए और बी ग्रुप बनाया गया था आर्ट्स वालों के लिए पिछले साल। इस बार जो है हालांकि ग्रुप बांटे गए हैं, लेकिन जिस ग्रुप में जिस भी सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन है उसी तरीके से GS का पेपर होगा। यहाँ पे भी जो है निम्नलिखित पुस्तकों के जो है लेखकों के नाम बताइए, बता दिया गया है, लेखकों का जो भी पुस्तक है वो बता दिया गया। अब आपको जो है लेखकों के नाम बताने हैं। अब ये आपको गेस पेपर से याद करना रहेगा। निम्नलिखित तिथियां जो है कैसे महत्वपूर्ण है ये आपको बताना रहेगा। बस एक एक लाइन लिखते जाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं लिखेंगे, सभी के बारे में एक एक लाइन लिखते जाएंगे।
फिर आपको बस यही ध्यान रखना है कि answer any five question, select at least two question, ये यहाँ ऊपर में लिख दिया गया है, यानी कि दो क्वेश्चन तो आपको हर एक ग्रुप से बनाने ही है मिनिमम, लेकिन टोटल पाँच सवालों के आपको जवाब देने रहेंगे। अब आखिरी जो चॉइस आपके ऊपर बचता है, चाहे वो आप ग्रुप ए से बनाइए चाहे आप ग्रुप बी से बनाइए। फिर यहाँ पे जो है देखेंगे general studies का ही क्वेश्चन है, यहाँ पर भी निम्नलिखित पुस्तकों के जो लेखकों के नाम बताइए और डेट्स क्यों इंपॉर्टेंट है वो, बस इतने ही पे जो है ये घूमता रहता है, इससे ज़्यादा कुछ अलग पूछता नहीं है। ग्रुप बी में फ्लिप मार सकता है, ग्रुप बी में ऐसा हो सकता है कि कुछ डिफरेंट चीज़ें आपको देखने को मिले, या तो करंट सिनेरियो से देखने को मिले, कोविड पे देखने को मिले, एयर पॉल्यूशन पे देखने को मिले, मतलब कुछ भी पूछ सकता है, वायरस के बारे में पूछ दिया है ना, यही सारी चीज़ें जो पूछी जा सकती हैं। तो यहाँ पर भी फिर देखिए ये क्वेश्चंस है जो कि आपको दिख रहे हैं, ये आर्ट्स के क्वेश्चंस है और यहाँ पे फिर general studies का पूरा क्वेश्चन है। तो यही है, डेट्स इंपॉर्टेंट क्यों है, बुक के जो नाम है और किन्हीं तीन पर जो संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखी है, दांडी मार्च वगैरह, इससे ज़्यादा अलग कुछ नहीं आने वाला है मेरे भाई एवं बहनों। आप जो है बस यही पढ़ के जाओ और इनफ है आपके लिए। अब क्वेश्चंस की रही बात कि वीवीआई क्वेश्चन दे दो यार, इसमें से आप देखो और वीवीआई आप खुद बना लो। अगर मैं वीवीआई दूंगा मान लो नहीं आया तो फिर, फिर क्या करोगे? लेकिन मैं यही बोलना चाहता हूँ कि आप लोग अपने अपने सब्जेक्ट का एक बार क्वेश्चन बैंक देखो और उसके बाद उस क्वेश्चन बैंक से जो आंसर्स आप गेस पेपर में ढूंढ लो और याद कर लो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और आपके पास जो है पीडीएफ का भी ऑप्शन है, तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया, अगर नहीं खरीदा गेस पेपर तो वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जो कंटेंट दे रखा है ये कंटेंट आप पढ़ोगे, इसी में से जो है आपके सवाल पूछे जाते हैं, बाहर से कोई भी सवाल नहीं आता है, सिलेबस के अंदर से ही सारे सवाल जो पूछे जाते हैं। भले यूनिवर्सिटी थोड़ा बहुत जो चकमा दे देती है, जैसा कि आज के परीक्षा में हुआ है, तो इससे ज़्यादा बाहर के कुछ आपको देखने को मिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो आप बस गेस पेपर और क्वेश्चन बैंक के ऊपर भरोसा रखो, इतना ही पढ़ो, इससे ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और साइंस वालों, कॉमर्स वालों का भी जो है सेम ऐसा ही क्वेश्चन आता है कि पुस्तक ये है, पुस्तक का नाम ये है और लेखक का नाम ये है, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ पूछा नहीं जाता है। तो जो कॉमर्स में स्टूडेंट है वो चाहे तो हिंदी या English दोनों में लिख सकते हैं, और जो आर्ट्स में है या साइंस में है वो भी हिंदी English जिसमें भी आपको लिखने का मन है उसमें लिख सकते हैं। बस शर्त आपको English नहीं लिखना होगा, यानी आधा हिंदी आधा English नहीं लिखना होगा। एक स्टूडेंट ने पूछा ग्रुप ए में हम हिंदी में लिख देंगे, ग्रुप बी में English में लिख देंगे, ऐसा चलेगा? नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। तो बस आज की वीडियो बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करिए।